सर देखिए, होली के गाने में तो जब से हम जब से गा रहे हैं तब से मेरा ही आता है।
मैं एक नंबर दो नंबर जैसे आपने बोला, मैं सबसे छोटा आर्टिस्ट हूँ, छोटा कलाकार हूँ।
इन दिनों खेसारी लाल यादव और पवन सिंह दोनों का एक इंटरव्यू बहुत वायरल हो रहा है और इस इंटरव्यू में पवन और खेसारी के जो फैंस हैं वो दावा कर रहे हैं कि उनके स्टार बेस्ट हैं और एक लड़ाई से छिड़ गई है। तो चलिए पहले हम आपको बताते हैं कि इंटरव्यू क्या है और किसने क्या कहा है। तो इंडिया के बहुत ही बड़े न्यूज़ चैनल ने इनका इंटरव्यू लिया, इन दोनों का इंटरव्यू लिया, मौका होली का था। तो ऐसे में खेसारी लाल यादव से सवाल पूछा गया कि आपको होली में किसका गाना याद आता है। तो ऐसे में खेसारी लाल यादव ने झट से कहा, एक्चुअली होली में मुझे मेरा ही गाना याद आता है क्योंकि कुछ सालों से सिर्फ मैं ही बज रहा हूँ, मेरे अलावा कोई नहीं बज रहा है। इसके बाद यही सवाल रिपोर्टर ने पवन सिंह से किया तो पवन सिंह ने इसका जवाब दिया कि भाई मैं तो एक छोटा कलाकार हूँ। वैसे आपको बता दें कि रिपोर्टर ने यहाँ ये मेंशन किया था कि खेसारी ऐसा कह रहे हैं कि वो इतने सालों में सिर्फ अपने ही गाने सुनते हैं, लोग उनके ही गानों को पसंद करते हैं। साथ ही साथ खेसारी के 2 रुपया वाले सॉन्ग को भी मेंशन किया गया इस इंटरव्यू में। तो हम आपको बता दें तो पवन सिंह ने यहाँ बड़ी ही सादगी से इंटरव्यू में कहा कि वो बहुत ही छोटे कलाकार हैं और उनके जो फैंस हैं उन्हें ही स्टार बनाए हुए हैं, अदरवाइज़ वो एक बहुत ही छोटे कलाकार हैं। उन्होंने तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि वो गोविंदा के साथ कभी परफॉर्म करेंगे। ये सारी बातें उनके सोच से परे है क्योंकि वो तो बिहार के एक छोटे से गांव के एक छोटे से बच्चे हैं। आज भी जब वो पीछे मुड़कर देखते हैं तो उन्हें वो सारी बातें याद आती हैं, तो उन्हें लगता है क्या ये हकीकत है। यानी कि पवन की ये बातें सुनने के बाद जिसने भी सुना वो ये कहने से नहीं रुक पाया कि खेसारी के अंदर लगता है घमंड आ गया है, क्योंकि खेसारी लाल यादव ने यहाँ ये कहा कि उन्हीं का गाना उन्हें सुनाई देता है। अदरवाइज़ हम आपको बता दें कि 90 मिलियन एक महीने में पवन सिंह का गाना लहंगा लसलस करा था, जिसे जिसने भी सुना वो इसकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रहा। तो इस बारे में अगर हम आपको बता दें तो इस गाने को बहुत सुना गया। होली के दिन भी इस गाने ने एक रिकॉर्ड बनाया, लेकिन ये किसी ने भी मेंशन नहीं किया कि होली के दिन इस गाने ने बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाया। अगर आपने देखा होगा तो ये गाना 80 मिलियन था होली के सिर्फ एक दिन पहले, लेकिन जिस दिन होली थी उस दिन ये गाना 5 मिलियन बढ़ा, जो कि किसी भी गाने के लिए बहुत बड़ा ह्यूज रिकॉर्ड है। लेकिन इस बात को मेंशन ही नहीं किया गया। जैसे आप क्या सोचते हैं किसका गाना सबसे बेस्ट है?
पवन या खेसारी का? हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।